हमन है इश्क मस्ताना, हमन को होशियारी क्या, रहें आज़ाद या जग से, हमन दुनिया से यारी क्या। कबीरा इश्क का माता, दुई को दूर कर दिल से, जो चलना राह नाजुक है, हमन सिर्फ बोझ बाहरी क्या। आज़ादी के इस नाजुक दौर में कबीर की तर्ज पर हमन है इश्क मस्ताना का चोला पहन और सिर पर भारी बोझ उठा सच की नाजुक राह पर चलते हुए हम फिर पहुंचे हैं आपके पास। सभी दोस्तों को नमस्कार। NewsClick के कार्यक्रम खोज खबर में आपका स्वागत है। दौर तो यह बहुत नाजुक है। कश्मीर से लेकर पूरे देश में कानून और संविधान की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं और सबसे अहम बात ये कि इस पर जश्न का माहौल बनाया जा रहा है। सत्ता को सीमित हाथों में केंद्रित रखने और संघीय ढांचे को नेस्तनाबूद करने के लिए देखिए किस तरह की चीजें आ रही हैं। एक देश एक चुनाव, एक देश एक चुनाव, सिर्फ यही बात नहीं है, बात पूरे स्ट्रक्चर को चेंज करने की है। बात यह हो रही है कि chief of defence staff CDS जैसी बातों की घोषणा सीधे सीधे लाल किले से प्रधानमंत्री करते हैं बिना किसी तरह के कंसल्टेशन के। विविधता और बैलेंस ऑफ पावर जिसके लिए भारतीय संविधान दुनिया भर में सराहा जाता है, उसे खत्म करने का खौफनाक इरादा सामने आता है। वहीं जो अहम घटनाक्रम है और जो खबरें हैं उन पर आपराधिक चुप्पी, क्रिमिनल साइलेंस बना हुआ है। जो लोग सरेआम एक भारतीय नागरिक को पीट पीट कर मार डालते हैं वे सब बरी हो जाते हैं। ये मारने वाले हत्या का खुद ही वीडियो बनाते हैं और हम तक और आप तक खुद ही पहुंचाते हैं व्हाट्सएप और तमाम सोशल मीडिया के जरिए। हम सब इनकी शक्लें और इनकी करतूतें, इनके खून से सने हुए हाथ देखते हैं, लेकिन फिर भी ये अदालत में छूट जाते हैं। मेवात के Nuh इलाके में वहां जो रहते थे गौपालक पहलू खान, उनको 1 अप्रैल 2017 को Alwar के पास गौ आतंकियों ने पीट पीट कर मार डाला। इस पर Rajasthan की अदालत ने जो फैसला सुनाया है उसने सबको बरी कर दिया है। वहीं पर उसने यह भी कहा है कि जो पुलिस जांच एजेंसियां हैं वो जिस तरह से जांच कर रही हैं उस पर सवालिया निशान लगाया है और कहा है कि जो वीडियो, फोटो और बाकी साक्ष्य उनके पास थे उसे कायदे से नहीं पेश किया गया।
आज़ादी के पर्व पर लाल किले के प्राचीर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो भाषण दिया, क्या उसमें पहलू खान की गमजदा बेवा जुबेना और बेटे इरशाद खान के आंसू शामिल थे?
स्वतंत्रता के इस पवित्र दिवस पर सभी देशवासियों को
नहीं।
अनेक।
इसी तरह से Uttar Pradesh के मुजफ्फरनगर में 2013 के अगस्त सितंबर के बीच जो खौफनाक, हौलनाक सांप्रदायिक हिंसा हुई थी, सामूहिक बलात्कार की वारदातें हुई थी, अगर उन तमाम मामलों को देखिए तो वो सारे मामले बंद हो गए हैं, आरोपी रिहा हैं, सामूहिक बलात्कार करने वाले रिहा हो गए हैं। जबकि ऐसे अनगिनत दास्तानों को खुद मैंने रिकॉर्ड किया था, जो पीड़िताओं ने बताई थी आप बीती, उनका जो रुदन है वो अभी भी मेरे कान में पिघले हुए शीशे की तरह चुभता है। क्या उन्हें इंसाफ मिल पाया? कोई खड़ा था उनके पक्ष में? नहीं। लेकिन लाल किले से मुस्लिम महिलाओं के अधिकारों की बात करने वाले प्रधानमंत्री इन मुस्लिम महिलाओं की वेदना पर बात नहीं करते, उन्हें नजर ही नहीं आती हैं। यहां पर हो रहा है बिल्कुल उल्टा, जो इन महिलाओं पर जुल्म ढा रहे हैं, जिन्होंने इस तरह की हिंसा की है, उन्हें बेशर्मी से रिहा किया जा रहा है, पूरी कानूनी प्रक्रिया को धता बताकर। इसी इलाके में सांप्रदायिक हिंसा के आरोपी भाजपा विधायक Sangeet Som पर मुकदमे वापस लेने की कवायद Uttar Pradesh के योगी सरकार ने शुरू कर दी है और जैसा हाल है बहुत जल्दी ही वे निर्दोष साबित हो जाएंगे। कश्मीर के हालात पर बात करने से पहले एक बहुत ही परेशान करने वाली खबर दिल्ली से आ रही है, जिस पे ध्यान दिया जाना जरूरी है। यहाँ तुगलकाबाद इलाके में संत रविदास का मंदिर था, बहुत पुराना मंदिर था और इसको लेकर वहाँ पर दलितों में काफ़ी इसे लेकर श्रद्धा थी, जिसे डीडीए ने यानी दिल्ली विकास प्राधिकरण ने सुप्रीम कोर्ट के अतिक्रमण हटाओ आदेश के तहत गिरा दिया। इसे लेकर बहुत आक्रोश है, खासतौर से दलितों में। दलित संगठनों का मानना है कि इसके लिए भाजपा और आम आदमी पार्टी दोनों जिम्मेदार हैं, क्योंकि दोनों ने इस मंदिर को बचाने के लिए कुछ नहीं किया। अगर यह मंदिर किसी और का होता तो इसे बचाने के लिए जो राजनीतिक दल हैं वे सामने आते और कोई ना कोई रास्ता निकालते। पंजाब में इसे लेकर बहुत हलचल है। भीम आर्मी के नेता चंद्रशेखर और ऑल इंडिया अंबेडकर महासभा के अशोक भारती ने 21 अगस्त को दिल्ली बंद करने का आह्वान किया है। यह मामला कितना बढ़ता है, कैसे टर्न लेता है, किस तरह का आक्रोश आता है और जो राजनीतिक दल दिल्ली में बैठे हैं इसका हल निकालने के लिए कुछ पहल करते हैं कि नहीं, यह देखना अभी बाकी है। लेकिन फिलहाल यह मामला ऐसा है जिसकी अनदेखी राजनीतिक पार्टियों को नहीं करनी चाहिए। पहले से दलितों के एक बड़े हिस्से में आक्रोश है और उन्हें लग रहा है कि उनके मुद्दों की सुनवाई सही ढंग से, चाहे वो राज्य सरकार हो या केंद्र सरकार, वह नहीं कर रही है। अब रुख करते हैं कश्मीर की ओर, जिसे तेजी से भारत के फिलिस्तीन में तब्दील किया जा रहा है। Article 370 को हटाने के पीछे जो सबसे बड़ा तर्क दिया गया था कि इससे कश्मीर बाकी हिस्सों से जुड़ेगा। अगर आप ध्यान से देखिए कि पाँच, चार पाँच अगस्त के बीच जिस तरह से पूरी घाटी को कैद किया गया, तब से लेकर आज तक जब हम और आप बात कर रहे हैं, कश्मीर पूरे देश से कटा हुआ है। पूरे देश से ही नहीं, कश्मीर आपस में भी एक दूसरे का हालचाल पाने में, खोज खबर पाने में पूरी तरह से असमर्थ है। वहाँ इमरजेंसी के हालात हैं। कैद में है कश्मीर, कश्मीरियत की हत्या हो रही है और एक के बाद एक आप पाएंगे कि झूठ बोला जा रहा है और सरकार, केंद्र सरकार जिस तरह से झूठ परोस रही है, जिस तरह से वह बताने की कोशिश कर रही है कि पूरी घाटी में बहुत शांति है और लोग 370 हटाने से खुश हैं, यह सरासर झूठ है। वहां नाराज कश्मीरियों पर पैलेट गन चलाई जा रही है, कैद किया जा रहा है, प्रताड़ना दी जा रही है और यह सब किया जा रहा है इस देश और कश्मीर के नाम पर। कश्मीर में 5 दिन तक Fact Finding करके लौटी टीम और जो उसकी रिपोर्ट है वह घाटी की वेदना को कुछ हद तक हम तक पहुंचाने का काम करती है। बहुत ही ऐतिहासिक काम इस टीम ने किया है। इस टीम में शामिल थे जाने माने अर्थशास्त्री Jean Drèze, भाकपा माले की कविता कृष्णन, AIDWA और सीपीएम से जुड़ी हुई मैमूना मुल्ला और National Alliance for People's Movement के विमल भाई।
Situation there is absolutely not normal. जो भी कह रहे हैं मीडिया के लोग यहाँ पे कि अगर कोई लोग कह रहे हैं कि सारी ऑल इज वेल, तो हम लोगों के मुंह से तो यही निकल रहा था कि ऑल इज वेल की जगह शायद ऑल इज हेल कहना ज़्यादा सही है, क्योंकि बहुत कष्टकर स्थिति है, बहुत।
कि जेल में जाने के बाद कैसा महसूस होता है, बिल्कुल वही पूरे कश्मीर में हमको नजर आया।
हम लोगों को लगा कि पूरा कश्मीर बंद है, उसमें चंद एटीएम और चंद दवाई की दुकानें और आ, कुछ अस्पताल छोड़ करके कोई भी चीज खुला हुआ नहीं था।
The whole place was desolate, quiet, silenced, caged. लोग बेबस नजर आ रहे थे, लोग ह्यूमिलिएटेड नजर आ रहे थे और लोग गुस्से में भी नजर आ रहे थे।
What we saw and heard in Kashmir, across Kashmir, in the last few days is completely different from the official narrative that all is well. Is that the purpose of this military presence is not primarily to look for terrorists or to defend the border against Pakistan. The main purpose is to control the local population and to prevent any protest, however peaceful they may be.
You can be certain that if you try to do as much as a candlelight vigil, vigil in any place in Srinagar, or you try to stand in the street with a simple placard saying, uh, reinstate 370, you will be, you will be packed off immediately, and God knows what will happen to you after that.
इस टीम ने निश्चित तौर पर बहुत साहसिक काम किया है। जब से कश्मीर कैद में है, कश्मीर की आवाज़ों को हम तक पहुंचाने का काम, बाकी देश से जोड़ने का काम इस टीम की रिपोर्ट ने किया है। एक छोटी फिल्म, वीडियो और फोटो भी जारी की है इस टीम ने, जिससे पता चलता है, वहां की आवाज़ पता चलती है, पता चलता है कि केंद्र सरकार का यह कदम कितना घातक और कितना विनाशकारी है। इसे देखा जाना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे पहुंचाना बहुत ज़रूरी है। इस समय सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो भारत से हैं वो वहाँ पहुँचें, कश्मीर को महसूस करें और कश्मीरियों को यह बताएं कि सारा का सारा भारत जश्न में शामिल नहीं है, वे उनका दुख दर्द सुनना चाहता है। कश्मीर में सिर्फ नेताओं, कार्यकर्ताओं या यूं कहिए कि जो सामाजिक कार्यकर्ता हैं, सिर्फ उन्हें ही हिरासत में नहीं लिया जा रहा, बल्कि लगातार पत्रकारों पर हमले हो रहे हैं। उन्हें उठाया जा रहा है, बंद किया जा रहा है, उन्हें लिखने से, बोलने से रोका जा रहा है। पुलवामा से ग्रेटर कश्मीर के पत्रकार इरफान अहमद मलिक को जिस तरह से घर से उठाकर सुरक्षा बल ले गए, उससे एक अंदाज़ा होता है कि वहां पर हालात क्या हैं। जो लोग लिख रहे हैं वह किस तरह से खौफजदा माहौल में लिख रहे हैं और काफ़ी बातें हम तक पहुंच नहीं पा रही। कश्मीर टाइम्स की एग्जीक्यूटिव एडिटर अनुराधा भसीन ने कश्मीरी मीडिया को जिस तरह से ताले में बंद किया गया है, जिस तरह से वहां जुबान पर पहरा है, उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया है। इन तमाम आवाज़ों को और बुलंद करना ज़रूरी है। लोकतंत्र संवाद, डायलॉग से जिंदा रहता है और ऐसी ही एक छोटी कोशिश 12 अगस्त को बकरीद के दिन दिल्ली के जंतर मंतर पे की गई कश्मीरी बच्चों के साथ। जी हाँ, दिल्ली में बड़ी संख्या में कश्मीर से आए छात्र छात्राएं रहते हैं। वे कंपटीशन की तैयारी करते हैं, वे पढ़ते हैं, वे अपना भविष्य सुनहरा बनाना चाहते हैं। जिस तरह की पाबंदी कश्मीर पर थी, जिस तरह से कश्मीर पूरी की पूरी तरह से कटा हुआ था, ऐसे में इन बच्चों के लिए Eid बहुत भारी थी।
सबने साथ बैठकर Eid मनाई, Eid अवे फ्रॉम होम। और यहाँ पर सिर्फ कश्मीरी बच्चों की बात नहीं थी, बाकी जमहूरियत में जो विश्वास करते हैं उनका कश्मीर के साथ खड़ा होने का एक मौका था। यहाँ पे कश्मीर के जो छात्र छात्राएं थीं उनके आंसू थमने का नाम नहीं ले रहे थे, उनकी कविताएं खत्म होने का नाम नहीं ले रही थीं और उनके समर्थन में जो लोग उतरे थे उनकी भी आंखें नम थीं।
Not our not even Kashmir, it is not even Jammu, and it is not Eid, it cannot be because it is against the very
इसी इंसानियत को जिंदा रखना सबसे ज़रूरी है। हम जारी रखेंगे यह संवाद, हम देते रहेंगे दस्तक, बना रहेगा हमारा और आपका साथ। देखते रहिए NewsClick, देखते और दिखाते रहिए खोज खबर।